पूरे अमेरिका और यूरोप में बधुहार को सोशल मीडिया नेटवरकिंग साइट फेस्बुक और इंस्टरग्राम के डाउन होने के चलते लाखो यूजर्स का निराश होने का सामना करना पड़ा इस निराशा और गुस्से को यूजर्स ने दूसरी सोशल मीडिया नेटवरकिंग साइट ट्विटर पर जम कर शेयर किया और फेस्बुक इंस्टरग्राम के डाउन होने पर भड़ास निकाली यूजर्स करीब एक घंटे तक समस्या से जूजते रहे यूजर्स साइट पर लॉग इन और पोस्ट नहीं कर पा रहे थे फेस्बुक और इस्टरग्राम के डाउन होने का असर दुनिया के कुछ हिस्सों में भी देखा गया वही फेस्बुक के प्रवक्ता ने यूजर्स के एक घंटे से ज्यादा इस समस्या से दो चार होने के पुष्टी करते हुए कहा कि कुछ लोग फेस्बुक से जुड़े एप को एकसेस करने में परिशानी कर रहे हैं हलाग कि प्रवक्ता इस समस्या का कारण नहीं बता सके। कैलिफोनिया के दिगज कमपनी फेस्बुक के दो बिलियन से ज्यादा यूजर्स हैं। यूजर्स की ट्विटर के जरीए फेस्बुक एकसेस न कर पाने या सीमित फंक्शन के होने की दर्स के बाद कमपनी को डाउन होने के समस्या का पता चला। फेस्बुक ने ट्विटर पर एक बयान जारी कर कहा है कि हम जानते हैं कि कुछ लोगों को वर्तमान फेस्बुक से जुड़े एप्स तक पहुंचने में परिशानी हो रही है, हम जल से जल इस समस्या को हल करने के लिए काम कर रहे हैं। कुछ समय बात फेस्बुक ने नेटवॉक में बाधा डालने के मकसद से किसी तरह के साइबर हमले को नकारते होई कहा कि हम ने इस समस्या को जल से जल इस जल करने के लिए काम शुरू कर दिया है। लेकिन हम इस बात की पुछ्टी कर सकते हैं कि यह समस्या DDOS हमले से संबंधित नहीं है।